Audio Jungle.
नमस्कार, मैं एम ए कुरैशी, आप देख रहे हैं JD News. शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से।
पीट पीट कर हत्या, वीडियो वायरल। जी हाँ, यूपी के शाहजहांपुर में दिल दहला देने वाली एक सनसनीखेज घटना सामने आई है, जहां एक युवक ने मामूली विवाद में अपने चचेरे भाई की डंडे से पीट पीट कर हत्या कर दी है। घटना का किसी ने वीडियो बना लिया और पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी युवक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। दरअसल घटना पुआया थाना क्षेत्र के तरती बाजार इलाके की है, जहां सोमवार की दोपहर शराब के नशे में चचेरे भाइयों में गाली गलौज हो गया था। दोनों भाइयों में विवाद इतना बढ़ गया कि मुकेश नाम के युवक ने पड़ोस में रहने वाले अपने चचेरे भाई विनोद से आपस में मारपीट होने लगी। इस दौरान विनोद ने मुकेश के सर पर डंडे से हमला कर दिया और उसके सिर पर लगातार कई वार किए, जिससे मुकेश की हालत मरणासन हो गई। आनन फानन में घायल को जिला अस्पताल ले जाया गया। हालत गंभीर होने पर उसे लखनऊ रेफर कर दिया गया, जहां इलाज के दौरान मुकेश की मौत हो गई। वहीं मौके पर खड़े मोहल्ले के लोगों में से किसी एक ने घटना की वीडियो बना ली और सोशल मीडिया पर वायरल कर दी है। फिलहाल पुलिस ने परिजनों की तहरीर पर आरोपी युवक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
दो युवकों के साथ मारपीट का वीडियो वायरल हुआ है। क्या क्या है सर पूरी घटना?
थाना पुआएं के क्षेत्र तरती बाजार में दिनांक 1 फरवरी 2021 को दो चचेरे भाई जिनके नाम मुकेश और विनोद हैं, उनके मध्य मारपीट हुई। मारपीट में विनोद ने मुकेश को डंडों से मार दिया, जिससे मुकेश गंभीर रूप से घायल हो गया। इलाज दौरान मुकेश की मृत्यु हो गई। थाना पुआया में अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है और तत्काल विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है।